Hello students, welcome to Success Tree online portal. तो आज के सेशन में हम बैंकिंग एग्ज़ाम्स का जो हमारा कोर्स है उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज के सेशन में हम देखेंगे Quantitativeaptitude. जैसे कि आप सभी जानते हो कि Quantitativeaptitude काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है बैंकिंग एग्ज़ाम्स में। अगर आप इसकी वेटेज को देखो तब भी और इसमें इसके जो इम्पोर्टेंस है वो भी, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हमारे पास ये टॉपिक सब्जेक्ट होता है जो हर एक बैंकिंग एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो आज की क्लास में मैं स्ट्रेटजी बताऊंगा आपको, आपके साथ डिस्कस करूंगा कि किस तरीके से हमें बैंकिंग एग्जाम्स के लिए Quantitativeaptitude को पढ़ना चाहिए, ठीक है, ताकि आप अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर सको एग्जाम्स में, ठीक है जी। तो उसको उससे पहले मैं आपके एग्ज़ाम्स के बारे में बता देता हूँ जिसमें Quantitativeaptitude पूछा जाता है, ठीक है। अब देखिए बैंकिंग के जो एग्ज़ाम्स होते हैं, मैं आपको इसके डिफ़िकल्टी लेवल्स के साथ आपको कंपेयर करवाऊंगा कि जैसे सबसे पहला जो सबसे डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम जो माना जाता है वो माना जाता है एस बी आई पी ओ को, ठीक है। एस बी आई पी ओ को सबसे डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम माना जाता है अगर हम बैंकिंग एग्ज़ाम्स की बात करें तो, ठीक है। उसके बाद आता है हमारे पास IBPS PO, IBPS PO, ठीक है। इसके मेंस जो होते हैं वो काफ़ी मुश्किल होते हैं as compare to other exams, ठीक है। उसके बाद इसमें आएगा आरबीआई ग्रेड बी। अब आरबीआई ग्रेड बी मैंने एस बी आई पीओ और IBPS PO के नीचे क्यों लिखा है, क्योंकि इसका जो फेज़ वन होता है सिर्फ उसी में मैथ पूछा जाता है और फेज़ वन का जो आरबीआई ग्रेड बी का जो मैथ होता है वो कंपैरेटिवली एसबीआई पीओ और एसबीआई पीओ से आसान होता है, इसलिए तीसरे नंबर पर रखा है मैंने इसको, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है एक एलआईसी का पेपर होता है, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन का, डबल ओ का, ठीक है। उसमें जो मैथ पूछा जाता है वो लिख दिया मैंने, ठीक है। उसके अलावा जो हमारी जीआईसी कंपनीज हैं, जीआईसी मतलब जैसे New India Insurance Corporation Limited, NACL हो गया, यूआईसीएल हो गया, इस तरीके की जो इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं उनमें जो एओ के एग्जाम होते हैं उसमें भी मैथ पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा क्लर्क के एग्जाम जैसे IBPS क्लर्क हो गया, एसबीआई क्लर्क हो गया, ठीक है। आरआरबी के जो एग्जाम होते हैं, ठीक है, आरआरबी का पीओ का तो इसके साथ ही आ जाएगा क्योंकि IBPS लिखा है तो IBPS में IBPS PO और IBPS/RRB PO दोनों ही इंक्लूडेड हैं, ठीक है, ठीक है। आरआरबी के क्लर्क के एग्जाम हो गए, जो ऑफिस असिस्टेंट होता है मैं उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, ऑफिस असिस्टेंट। तो ये कुछ एग्जाम्स होते हैं जो बैंकिंग के होते हैं। इसके अलावा bank अपने अलग से एग्जाम भी कंडक्ट करवाता है, ठीक है। अब देखो ये जो मैंने एग्जाम लिखे हैं इनमें क्या होता है, प्री होता है और मेंस होता है। आरबीआई ग्रेड बी में जो मैथ आएगा वो तो प्री प्री में ही आएगा, फेज वन में ही आएगा। बाकी सब अगर देखें हम तो इनके दो सेट बनते हैं, एक होता है प्रीलिम्स और एक होता है हमारे पास मेंस। प्रीलिम्स की बात करें तो प्रीलिम्स में जो मैथ पूछा जाता है वो 35 क्वेश्चंस होते हैं आउट ऑफ 100 मार्क्स। 35 क्वेश्चन, चाहे वो IBPS का हो, चाहे वो एसबीआई का हो, पीओ हो, चाहे क्लर्क हो, चाहे जीआईसी के जो होते हैं प्रीलिम्स पेपर वो हो, ठीक है। इसमें एलआईसी का असिस्टेंट भी है एक पेपर, एलआईसी असिस्टेंट, और जीआईसी में भी असिस्टेंट के फॉर्म निकलते हैं, मतलब एनआईएसीएल का असिस्टेंट का फॉर्म निकल गया वो, उसमें भी क्लर्क जो है वो क्लर्क में जो है वो Quantitativeaptitude पूछा जाता है 35 क्वेश्चंस, 35 मार्क्स का, 35 क्वेश्चंस आउट ऑफ 100 मार्क्स, ठीक है। अब मेंस में क्या होता है, थोड़ा वेरी करता है, कुछ एग्जाम्स में 40 क्वेश्चंस होते हैं, कुछ में 35 क्वेश्चंस होते हैं। जैसे एसबीआई पीओ मेंस की बात करें, IBPS PO मेंस की बात करें, ठीक है, इसके अलावा बस यही है, इनमें 35 क्वेश्चंस होते हैं 60 मार्क्स के, ठीक है। अगर क्लर्क क्लर्क की बात करें, इनमें 40 क्वेश्चंस होते हैं, इस तरीके से आता है, ठीक है। तो प्री प्री की बात करें तो बाकी एग्जाम्स में होता है 33 और आरआरबी में क्या होता है 40 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आउट ऑफ 80, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो आरआरबी का पेपर होते हैं, चाहे वो ऑफिसर का हो चाहे वो असिस्टेंट का हो, जो रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं उनमें प्रीलिम्स में सिर्फ रीजनिंग और मैथ पूछा जाता है 40-40 क्वेश्चंस, तो 40 आउट ऑफ 80 हो गया, ठीक है। बाकी मेंस में सबका अलग-अलग पैटर्न होता है। मोस्ट कॉमन पैटर्न यही है कि 35 क्वेश्चंस होते हैं जो पीओ वगैरह का होता है, और असिस्टेंट वगैरह में 40 क्वेश्चंस होते हैं। इनमें जो टोटल क्वेश्चंस होते हैं वो 155 होते हैं और इनमें जो टोटल क्वेश्चन होते हैं वो 190 होते हैं, ठीक है जी। इस तरीके से रहता है। और जो आरआरबी के पेपर उनमें भी 40 मार्क क्वेश्चन ही आते हैं। अब देखो मेंस का जो पेपर होता है ये होता है टो-, टोटल 200 मार्क्स का, ठीक है। लेकिन ये जो 35 क्वेश्चंस होते हैं ये 60 मार्क्स के होते हैं, ये याद रखना, ठीक है। ऐसे ये जो 40 क्वेश्चंस होते हैं ये 50 मार्क्स के होते हैं, ठीक है, और ये 200 का पेपर होता है। तो वेटेज की अगर हम बात करें तो प्रीलिम्स में 35% और 50% का वेटेज रहता है इसका, और मेंस में देखा जाए तो लगभग इसका 30% का वेटेज रहता है। मतलब ये जो सेक्शन है, एग्जाम अगर आपने क्रैक करना है कोई भी बैंकिंग का, तो भाई ये सेक्शन तो आपने करना ही करना है, समझ रहे हो ना बात को। Quantitativeaptitude जो है वो मस्ट है हमारे लिए, तो इसको हम अच्छे तरीके से करेंगे। अब मैं आपको स्ट्रेटजी भी बताऊंगा कि हमने किस तरीके से हम इसकी प्रैक्टिस करें Quantitativeaptitude की, कि हम इसको हर एक एग्जाम को इजीली कवर कर लें, ठीक है। तो बाइफर्केशन के साथ आपको मैं स्ट्रेटजी बताऊंगा, तो चलिए स्ट्रेटजी शुरू करते हैं। मैं इसको मिटा देता हूं।
अब देखो ये जो हमारे एग्जाम्स होते हैं उनको मैंने क्या किया है, तीन लेवल्स में डिवाइड किया हुआ है कि कैसे तैयारी करनी है। तीन लेवल्स में इसको डिवाइड करा है, लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री। ठीक है, तीन लेवल्स में ऐसे मैंने इसको डिवाइड कर दिया, समझ गए बात को। अब ये जो तीन लेवल्स हमारे पास हैं, अब इन लेवल्स में कौन-कौन से हम एग्जाम रखेंगे वो समझो। सबसे पहले तो लेवल थ्री देख लो, जो सबसे हाईएस्ट लेवल रहेगा। इसमें दो तरह के एग्जाम रहेंगे, एक तो रहेगा हमारे पास IBPS का पीओ या फिर आरआरबी का पीओ मेंस, और एक रहेगा हमारे पास एसबीआई पीओ मेंस। ठीक है, कहने का मतलब है कि जो हाईएस्ट लेवल के क्वेश्चंस होंगे, जो बिल्कुल पीक लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, वो रहेंगे हमारे पास लेवल थ्री में। ठीक है, इसमें जो मैं आपके लेक्चर लूंगा उसमें मैं क्या करूंगा, आपको सिर्फ इस टाइप के क्वेश्चंस करवाऊंगा जो आपको मिलेंगे IBPS PO मेंस में, RRB PO मेंस में या फिर SBI PO मेंस में। ठीक है, उसके बाद लेवल वन की अगर हम बात करें, लेवल टू को बाद में डिस्कस करेंगे। लेवल वन होगा बिल्कुल बेसिक लेवल, मतलब जो बिगिनर्स हैं हमारे पास, जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं, जिनको कुछ भी नहीं पता है, उनकी बात कर रहा हूं। तो लेवल वन में क्या-क्या होने वाला है, सबसे पहले तो हम इसमें करवाने वाले हैं बच्चे आपको बेसिक। इसमें सारा का सारा बेसिक होगा, हम बिल्कुल जीरो से एक टॉपिक को शुरू करेंगे, आपको लेवल बता देंगे कि हाँ भाई इस लेक्चर का ये लेवल है। अगर आपको वो लेवल आता है तो आप उसको छोड़ के नेक्स्ट लेवल पे जा सकते हो। इसमें कोई आपको हर एक तरह की प्रॉपर इंफॉर्मेशन दी जाएगी इसके बारे में। ठीक है, अब देखो लेवल वन में आपको बेसिक बताया जाएगा, आपको कंसेप्ट सिखाए जाएंगे कि इस पर्टिकुलर टॉपिक में ये ये कंसेप्ट्स होते हैं, आपको टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस बताए जाएंगे, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस बताए जाएंगे कि इस इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, और जो लेवल रहेगा वो इसमें लेवल वन में जो लेवल रहेगा क्वेश्चंस का वो रहेगा इजी टू मॉडरेट। ठीक है, इजी टू मॉडरेट लेवल रहेगा। इसमें क्या क्या बताया जाएगा, basic concepts, type of questions and easy to moderate level के क्वेश्चंस। ठीक है, अब इसमें जो एग्जाम आपके कवर होंगे, इसमें आप मतलब सिर्फ लेवल वन की वीडियोस को देख के आप कौन-कौन से एग्जाम क्रैक कर सकते हो वो भी देख लो। इसमें आप कौन-कौन से एग्जाम दे पाओगे, देखो जो IBPS क्लर्क है, आरआरबी का क्लर्क है, उसके अलावा एसबीआई का क्लर्क है, इसके प्रीलियम एग्जाम्स, ठीक है। लेवल वन में बस आपको इतना मिलेगा जिसमें आप क्लर्क का प्रीलियम क्लियर कर सकते हो, ठीक है, और कुछ थोड़ा बहुत पीओ का प्रीलियम्स भी, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, ठीक है, मतलब फिफ्टी परसेंट लगा लो पीओ का प्रीलियम्स, ठीक है। लेवल वन में आपको ये चीज़ें बताई जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लेवल टू के ऊपर। अब लेवल टू में क्या होगा, लेवल टू में आपको बेसिक और कंसेप्ट नहीं बताए जाएंगे, क्योंकि बेसिक और कंसेप्ट आपको ऑलरेडी लेवल वन में हमने बता दिए हैं, ठीक है। लेवल टू में क्या होगा, आपको क्वेश्चंस करवाए जाएंगे मॉडरेट टू हार्ड, मतलब हम मॉडरेट से शुरू करेंगे सीधा और इसको थोड़ा हार्ड लेवल पे लेके जाएंगे, ठीक है। लेकिन ये एक चीज़ हम आपको बता दें कि बेटा जब आप लेवल टू पे आते हो तो मेक श्योर that कि लेवल वन आपका क्लियर हो, ठीक है। मेक श्योर that कि लेवल आपका वन जो है वो क्लियर होना चाहिए, ठीक है। लास्ट तक वीडियो में बने रहना, मैं आपको प्रॉपर स्ट्रेटजी बताऊंगा बच्चे की हर एक बैंकिंग एग्जाम को कैसे क्रैक करना आपने, ठीक है। इसमें देखो मॉडरेट टू हार्ड जब आप क्वेश्चंस कर लोगे तो इसमें क्या होगा कि आप कोई भी क्लर्क का पेपर है उसका मेंस लेवल आप कर, कर जाओगे। इसमें लेवल टू में क्लर्क का मेंस लेवल आप कर जाओगे। इसके अलावा IBPS, SBI, RRB grade, S, RBI grade B, इनका प्रीलियम्स एग्जाम आप इजीली क्रैक कर सकते हो। फिर इनके प्रीलियम जितना मैं आपको करवा दूंगा, आरआरबी, आरबीआई ग्रेड बी में कभी क्या होता है, फेज वन होता है, तो ये भी आप इसमें कन्वर्ट कर लोगे, ठीक है, ये भी आप इजीली क्रैक कर सकते हो। फिर इसमें जो एग्जाम होंगे वो ये वाले रहेंगे, ठीक है। और देखो थर्ड क्या बचा अब हमारे पास, इनके मेंस, इनके जो मेंस हैं, और इनके मेंस आपको पता है कि वेरी डिफिकल्ट लेवल होता है, ठीक है। तो जो वेरी डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस होंगे वो मैं आपको करवाऊंगा लेवल थ्री में, ठीक है। अब आपको ये लग रहा होगा कि ब-, कि क्या ये अलग-अलग हमारे पास बनेंगे, क्या ये कोर्सेज अलग-अलग होंगे, तो बच्चे ऐसा कुछ नहीं है, कोर्स एक ही होगा, एक मास्टर कोर्स होगा हमारा, जिसमें सारे के सारे बैंकिंग एग्जाम्स की आपसे तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने लेवल वन को अलग से अवेल करना है, लेवल टू को अलग से और लेवल थ्री को अलग से, ठीक है। ये क्या होगा, तीनों के तीनों जो हमारे लेवल्स मैंने आपको बताए हैं ये आपको एक ही वीडियो के अंदर मिलेंगे, ठीक है। एक ही आपको, जैसे एक चैप्टर है उसके अंदर आपको हर एक लेवल मिलेंगे। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। सिलेबस समझने से पहले आपको एक चीज़ बताता हूँ मैं यहाँ पे।
क्योंकि क्या होगा कि हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट आप में से ये कहें कि नहीं मैं तो एस बी आई पी ओ का पेपर दे रहा हूँ अभी अब की बार मेंस का, तो मैं सिर्फ लेवल थ्री देखूंगा, या फिर अगर मुझे IBPS PO का देना है पेपर तो मैं लेवल टू देखूंगा, लेवल वन नहीं देखूंगा। ऐसा नहीं है बच्चे, लेवल वन देखोगे तो आपके बेसिक स्ट्रॉन्ग होंगे, आपके कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग होंगे, ठीक है, साथ में बेसिक क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। मॉडरेट लेवल टू देखोगे तो आप और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे मुश्किल वाली, और लेवल थ्री में आप हाईएस्ट लेवल पे जाओगे उस पर्टिकुलर टॉपिक के, ठीक है ना। जैसे एक एग्जांपल देखो, परसेंटेज है, मान लो मैंने आपको परसेंटेज टॉपिक करवाना है, तो आप क्या चाहते हो कि आपको इसमें बेसिक पता चले, आपको कंसेप्ट क्लियर हो और आप हाईएस्ट लेवल के क्वेश्चन करो, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा इस टॉपिक में, जब भी आप इस टॉपिक पे क्लिक करोगे तो आपको इसमें यहाँ पे तीन लेवल मिलेंगे, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री। अब हो सकता है कि लेवल वन में तीन लेक्चर्स हों, ठीक है, मतलब तीन लेक्चर्स में आपको लेवल वन का बताया हो मैंने, बेसिक और कंसेप्ट और बेसिक लेवल के क्वेश्चंस करवाए हों, ठीक है। हो सकता है कि लेवल टू में टू लेक्चर्स हों, ठीक है, जिसमें मैंने आपको मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस करवाए हों, और हो सकता है कि लेवल थ्री में भी दो लेक्चर्स हों, ठीक है। ये मैं आपको मिनिमम बता रहा हूँ, ठीक है। तो क्या होगा कि अगर आप मान लो बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो और अगर, अगर आप ये सेवन लेक्चर्स देखते हो तो लगभग आपका सारा बेसिक कवर हो जाएगा इस पर्टिकुलर टॉपिक का, और काफ़ी हद तक आप प्रैक्टिस कर लोगे, क्वेश्चंस की काफ़ी हद तक प्रैक्टिस क्लास में हो जाएगी। और इसके बाद हम आपको साथ में एक पीडीएफ फाइल देंगे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए, और उस पीडीएफ फाइल में तीनों लेवल्स के अलग-अलग आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। लेवल वन के क्वेश्चन मिल जाएंगे, लेवल टू के मिल जाएंगे, लेवल थ्री के मिल जाएंगे। तो प्रैक्टिस खुद से करते रहो, इससे क्या होगा, आपका ये पर्टिकुलर टॉपिक स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। जैसे कि आप सभी जानते हो कि लेवल काफ़ी हार्ड पूछा जाता है बैंकिंग एग्जाम्स में, तो आपको प्रिपेयर अब स्मार्टली करना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि आप कहीं से भी क्वेश्चन उठा के करते जा रहे हो, है ना, रैंडमली कर, कर रहे हो प्रेपरेशन, ऐसा नहीं है। स्मार्टली एक प्रॉपर विजन के साथ आपने चलना है कि हाँ ये वाला टॉपिक मैंने करना है और इसको मैंने ये लेवल करना है, ठीक है। एक विजन होना चाहिए कि हाँ इस लेवल तक मैंने जाना है इसके, ऐसा नहीं है कि रैंडम जहाँ से मिल रहा है आप कर रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। सिस्टमेटिकली चलेंगे और सिस्टम में आपको सारा बताऊंगा धीरे धीरे, ठीक है। तो I hope आपको पता चल गया होगा कि लेवल्स कैसे हमने डिसाइड करे हुए हैं, ठीक है। सारे एग्जाम इसमें कवर्ड हैं ऑलरेडी, क्लियर। अब नेक्स्ट चलते हैं जी। अब अगर मैं सिलेबस की बात करूं तो जो Quantitativeaptitude का सिलेबस होता है बच्चे, सिलेबस ही सबसे मेन चीज़ होती है कि हमें पता ही नहीं होता कि भाई हमने पढ़ना क्या है, क्या क्या चीज़ें हमने पढ़नी है, ठीक है ना। तो सिलेबस को भी देखो मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूंगा, एक प्रीलिम्स और एक मेंस। मतलब बैंकिंग के जितने भी प्रीलिम्स एग्जाम है वो इधर हैं और बैंकिंग के जितने भी मेंस एग्जाम है वो इधर हैं, irrespective of PO and clerk. क्योंकि पीओ का पेपर दे लो चाहे क्लर्क का पेपर दे लो, सिलेबस सेम रहता है, प्रीलिम्स का भी और मेंस का भी। थोड़ा सा डिफरेंस होता है, मैं आपको बता दूंगा वो, ठीक है। अब देखो जी, प्रीलिम्स की बात करें तो प्रीलिम्स के लिए कौन-कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट होते हैं। इसमें देखो सबसे पहला जो चीज़ आती है वो आती है जी कैलकुलेशन। इसमें सबसे पहली चीज़ क्या आती है बच्चे? कैलकुलेशन। कैलकुलेशन बच्चे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, इसके बिना बैंकिंग सोचना भी मत। बैंकिंग का कोई भी अगर आप एग्जाम देते हो तो उसमें कैलकुलेशन जो है वो काफ़ी अच्छा रोल प्ले करती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है जी, ठीक है। अब देखो जी, दूसरे नंबर पे इसमें कौन सा टॉपिक आता है प्रीलिम्स की तैयारी करने में? दूसरा आता है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, ठीक है। तीसरा टॉपिक इसमें आता है बच्चे नंबर सीरीज, नंबर सीरीज, ठीक है। फोर्थ टॉपिक इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है बच्चे डेटा इंटरप्रिटेशन, डेटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है ना। अब मैंने यही पहले चार टॉपिक क्यों लिखे हैं, इनको भी थोड़ा समझना आप कि देखो भाई कैलकुलेशन, देखो क्लर्क स्लैश पीओ, मतलब पहले मैं क्लर्क का लिखूंगा फिर पीओ का लिखूंगा। तो क्लर्क प्रीलिम्स में क्या होता है, दस क्वेश्चन आपको कैलकुलेशन के मिलते हैं, पीओ में पांच क्वेश्चन कैलकुलेशन के मिलते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है इंपॉर्टेंट है, इतने क्वेश्चन एक ही टॉपिक से अगर आ रहे हैं तो वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करें तो पांच क्वेश्चन क्लर्क में, पांच क्वेश्चन ही पीओ में, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाती है। ऐसे ही देखो नंबर सीरीज की बात करें तो नंबर सीरीज के भी पांच पांच क्वेश्चन होते हैं बच्चे, पीओ में भी और क्लर्क में भी पांच पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर डेटा इंटरप्रिटेशन की बात करें तो डेटा इंटरप्रिटेशन के बच्चे पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्लर्क में और दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं जी पीओ में। पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्लर्क में और दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं पीओ में। तो सिंपल सी बात है, अगर आपने स्मार्टली प्रिपेयर करना है, अब आपने ऐसा नहीं है कि सब कुछ करना है, अब आपने क्या करना है, स्मार्टली प्रिपेयर अगर करना है तो पैंतीस में से पच्चीस नंबर तो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं बोर्ड पे, और मैंने चार टॉपिक्स के नाम लिखे हैं, ठीक है ना। ये चार टॉपिक, पच्चीस नंबर आपको दिख रहे हैं ना थर्टी फाइव में से, ठीक है ना। इसके अलावा अब आपने क्या क्या टॉपिक करने हैं, इसके अलावा आपने करना है बच्चे रेशो, Percentage, profit and loss, P and L का मतलब होता है बच्चे प्रॉफिट एंड लॉस। उसके बाद आएगा इसमें टाइम एंड वर्क, ठीक है, time and distance, average, time and distance हो गया, एवरेज हो गया। इसके अलावा परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी, ठीक है, और मेंसुरेशन, और मेंसुरेशन, ठीक है। मोस्टली क्या होता है, देखो मैं आपको अभी इतने टॉपिक्स लिखवाने के बाद मैं आपको ये कह सकता हूँ कि 95% सिलेबस यही है, प्रीलिम्स का 95% सिलेबस यही है। आप आंखें बंद करके इतने टॉपिक्स अगर करके जाओगे तो 95% तक कर, कर सकते हो, ठीक है। 100% अगर बोलना होता तो फिर मैं बाकी टॉपिक भी सारे लिखूंगा। मैंने यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 टॉपिक लिखे हैं, और जो टोटल टॉपिक्स होते हैं हमारे पास इसमें, अ, क्वांट-, अ, Quantitativeaptitude में होते हैं 17। यानी कि अगर आप 50% सिलेबस करके पेपर देने जाते हो, 50% सिलेबस करके अगर आप पेपर देने जाते हो तो 95% तक का स्कोर कर सकते हो, ठीक है, 95% तक का। बस क्या है कि सिलेक्शन ऑफ टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। एक आधा क्वेश्चन आपका छूट जाएगा, हो सकता है कि कभी, अ, है ना बोट एंड स्ट्रीम का आ जाए, क्योंकि मैंने लिखवाया नहीं हुआ, अ, उसका एजिस का आ जाए, तो वो छूट सकता है बस आपका, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप चलते हो तो इंपॉर्टेंट चीज़ आप पहले कर लो, इसमें क्या है, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट चीज़ पहले कर लो। बाकी वैसे भी अगर आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो तो हर एक टॉपिक आपका फिट एंड फाइन होना चाहिए, but these topics are important, these topics are most important कि सब कुछ करने से पहले इसको पहले पांच पांच बार रिवाइज करो भाई, इसकी प्रैक्टिस करो, इसके पाँच सौ पाँच सौ क्वेश्चन करो पहले, बाकी का बाद में, बाकी टॉपिक भी कर लेंगे, पर ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे ही देखो मेंस की बात अगर हम करते हैं तो मेंस में तो देखो ऐसा कुछ नहीं है, all topics are important, equally important. अगर आप कोई भी मेंस का एग्जाम देते हो तो सारे के सारे टॉपिक करने हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है डेटा इंटरप्रिटेशन। जैसे कि मान लो अगर हम बात करें, अ, IBPS PO की मेंस की या फिर SBI PO mains की, तो उसमें तो Quantitativeaptitude वो लिखता ही नहीं है, वो क्या लिखता है, डेटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है। तो डेटा इंटरप्रिटेशन होती है इंपॉर्टेंट, लेकिन ये वाली जो डीआई होती है ये होती है अर्थमेटिक, अब अर्थमेटिक डीआई का मतलब क्या होता है कि टॉपिक्स को उठाएगा और डीआई के अंदर रख देगा और आपसे क्वेश्चंस के आंसर पूछेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो टाइम एंड वर्क उसने बार ग्राफ के अंदर रख लिया, या फिर पाई चार्ट के अंदर उसने बोट एंड स्ट्रीम को रख दिया, कोई भी टॉपिक उठा सकता है, ठीक है। तो उसमें क्या होगा कि मान लो अगर वो टॉपिक आपने नहीं किया हुआ तो समझ के चलना कि वो पाँच क्वेश्चन आपसे नहीं निकलेंगे, ठीक है ना। तो वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है फिर। तो इसलिए इसमें सारे के सारे टॉपिक नेसेसरी होते हैं करना एक तो, और दूसरा डेटा इंटरप्रिटेशन की हम प्रैक्टिस करेंगे, अर्थमेटिक डेटा इंटरप्रिटेशन की, मतलब टॉपिक तो सारे करेंगे ही करेंगे, उसके बाद उन टॉपिक्स को जब हम हाईएस्ट लेवल पे लेके जाएँगे तो उस हाईएस्ट लेवल में एक तो सिंगल लाइनर क्वेश्चन भी आएँगे, ठीक है, प्रॉब्लम्स भी आएँगी उसकी, और हम उसको डीआई में भी इंक्लूड करके करेंगे, मतलब डीआई में फिट करके फिर हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप मेंस लेवल तक पहुँच सको, ठीक है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या आता है, एक आता है डेटा इंटर डेटा सफिशिएंसी। अब डेटा सफिशिएंसी में भी क्या हो सकता है, सारे के सारे टॉपिक आएँगे, ऑल टॉपिक्स, ठीक है। अब क्या होता है, मेंस के क्वेश्चन किस तरीके से होते हैं कि डेटा सफिशिएंसी में वो तीन क्वेश्चन लेता है, ऐसे रख देगा, एक क्वांटिटी वन है, एक क्वांटिटी टू है, एक क्वांटिटी थ्री है। हो सकता है पहला क्वेश्चन बोट एंड स्ट्रीम का हो, दूसरा टाइम एंड वर्क का हो, तीसरा परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का हो, ठीक है। तो तीन क्वेश्चन अलग-अलग होंगे, आपको बोलेगा कि इनको सॉल्व करो तीनों को और आंसर निकाल के बताओ किसकी वैल्यू बड़ी है किसकी छोटी है, which is greater, ठीक है। इस तरीके से ऑप्शन होती है कि Q one is greater than Q two is less than Q three, इस तरीके से ऑप्शंस कुछ होती हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक क्वेश्चन इसका दो नंबर का होता है, टू मार्क्स मिलते हैं डेटा सफिशिएंसी के एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। लेकिन इन दो नंबर्स के लिए आपको डेटा सफिशिएंसी का एक क्वेश्चन जो सॉल्व करना है ना, उसके नीचे तीन वर्ड प्रॉब्लम्स होंगी, तीन प्रॉब्लम्स होंगी, तीनों को सॉल्व करोगे, उनको कंपेयर करोगे, फिर आपका आंसर निकलेगा, ठीक है ना। तो मैं यही कहूंगा कि अगर आप मान लो सीरियसली अगर तैयारी कर रहे हो बैंकिंग की, तो देखो जी सभी के सभी टॉपिक ये वाले जो लिखे हैं इनको तो आपने तैयार करना ही करना है। अपार्ट फ्रॉम that आपको बाकी टॉपिक भी प्रिपेयर करने हैं, बस इन इनके ऊपर आपने ज़्यादा एम्फेसाइज करना है, ज़्यादा फोर्स इनके ऊपर लगानी है आपने। क्लियर हो गया ना सभी को? तो I hope आपको पता चला होगा कि भाई सिलेबस होता क्या है, ठीक है। बाकी अगर मैं इसके अलावा टॉपिक्स की अगर हम बात करें तो टॉपिक मैं लिखवा देता हूँ, इसको मिटा के एक पूरे टॉपिक आपको बता देता हूँ कि क्या-क्या आपने Quantitativeaptitude में पढ़ना है, ठीक है। तो मैं आपको पूरा का पूरा टॉपिक्स वाइज ही बता देता हूँ।
ठीक है, तो देखो जी टॉपिक्स की अगर हम बात करें तो गिनते जाना कितने हैं, ठीक है। अब देखो होता पता क्या है कि जैसे आप मान लो घर से बाहर निकलना और आपने किसी अननोन जगह पे जाना है, मैं आपको बता दूं कि आपने हाँ जी यहाँ पे जाना है, इस स्ट्रीट पे, इस कमरे घर में, तो आप सबसे पहले क्या करते हो, मोबाइल को ओपन करते हो और जीपीएस ऑन कर लेते हो, है ना। अब जीपीएस क्या करता है, आपको रास्ता दिखाता है। जीपीएस क्या करता है, आपको रास्ता दिखाता है। सिमिलरली ये जो टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो आज मैं आपकी इंडक्शन क्लास ले रहा हूँ, ये एक्चुअल में एक जीपीएस का काम करेगा अगले तीन या चार महीने तक, जब तक आप प्रेपरेशन करोगे, मे बी छः महीने तक इंक्लूडिंग टेस्ट सीरीज, है ना। तो क्या होता है हमारे पास कि ये जीपीएस का काम करेगा। मैं आपको ये बताऊंगा कौन कौन से टॉपिक है, कौन से इंपॉर्टेंट है, कौन से इंपॉर्टेंट नहीं है, किसकी तैयारी ज़्यादा करनी है, किसकी प्रैक्टिस कम करनी है, सब कुछ आपको आज की क्लास में मिल जाएगा। जैसे मैंने आपको बता दिया कि कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, अब मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन से टॉपिक होते हैं टोटल, कि आपने पढ़ना क्या क्या है। भाई बैंकिंग की तैयारी करने आए हो, चलो ठीक है आपने पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन पता तो हो क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। तो देखो जी क्या क्या चीज़ें पढ़नी होती हैं इसमें हमने। सबसे पहले पहला टॉपिक जो इसमें होगा वो होगा हमारे पास फंडामेंटल्स। अब फंडामेंटल्स क्या चीज़ होती हैं? फंडामेंटल्स होते हैं हमारे पास बेसिक्स। बेसिक्स मतलब कि आपने कैसे कैलकुलेशन करनी है, कैलकुलेशन की ट्रिक बताऊंगा मैं आपको कि कैसे कैलकुलेशन आपने अपनी फास्ट करनी है। क्योंकि देखो मैथ का अगर आप कोई भी क्वेश्चन करते हो तो कैलकुलेशन आएगी आएगी उसमें, तो अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी होगी तो ऑटोमेटिकली विद इन टाइम आप क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है ना। विद इन टाइम आप क्वेश्चंस को कर सकते हो। क्लियर हो गया सभी को? दूसरे नंबर पे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है वो होता है रेशियो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है। थर्ड टॉपिक होगा परसेंटेज। थर्ड टॉपिक होगा हमारा परसेंटेज। अब देखो जैसे मैं आपको लिखवा रहा हूं मैं उसी तरीके से ही आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है, उसी तरीके से ही हम सीरियल वाइज चलने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद फोर्थ नंबर पे हमारे पास आएगा सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। फिफ्थ नंबर पे आएगा हमारे पास कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है, कंपाउंड इंटरेस्ट आएगा। उसके बाद आएगा जी प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस आ जाएगा। सेवंथ नंबर पे हमारे पास, इसके बाद हम करेंगे time and work. Eighth topic इसमें आएगा पाइप्स एंड सिस्टम्स, ठीक है। नाइन्थ टॉपिक इसमें रहेगा टाइम एंड डिस्टेंस, ठीक है। टेंथ टॉपिक रहेगा इसमें boats and streams. Time and distance में एक और चीज़ आ जाएगी प्रॉब्लम ऑन ट्रेन, वो भी टाइम एंड डिस्टेंस का ही पार्ट होगा, ठीक है, अलग से नहीं लिखूंगा मैं उसको, वो भी उसी इसी का ही पार्ट होगा। ऐसे ही इलेवेंथ क्वेश्चन, इलेवन जो हम करेंगे वो हम करेंगे एवरेज। ट्वेल्थ नंबर पे हमारे पास आएगा बच्चे mixture and alligation, mixture and alligation, ठीक है। थर्टींथ टॉपिक हमारे पास होगा पार्टनरशिप, क्योंकि इसके मेंस में क्वेश्चन बन सकते हैं पार्टनरशिप, और इसके साथ ही हम करेंगे एजिस भी, problem on ages, partnership and ages एक साथ ही करेंगे, ठीक है। दोनों छोटे छोटे टॉपिक होते हैं तो सब दोनों को एक साथ करेंगे हम, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आएगा बच्चे परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, ठीक है, permutation and combination fourteenth topic होगा ये। फिफ्टींथ टॉपिक रहेगा हमारे पास प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी। सिक्सटींथ में हम करेंगे मेंसुरेशन, ठीक है, टू डी और थ्री डी एक साथ, मेंसुरेशन थ्री डी, क्योंकि थ्री डी के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि पूछे जाते हैं, ठीक है। पहले थ्री डी नहीं आती थी, अब थ्री डी के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास सेवनटीन टॉपिक्स हैं सिर्फ और सिर्फ Quantitativeaptitude के, ठीक है। अब इसमें और क्या चीजें ऐड होंगी, देखो बच्चे, इसमें डीआई ऐड होगी, डीआई भी इसमें ऐड होगी। अब डीआई में क्या क्या आएगा, एक तो लाइन चार्ट आएगा, ठीक है, बार ग्राफ आएगा, पाई चार्ट आएगा, डेटा टेबल आएगा, मिसिंग डीआई जिसे हम बोलते हैं, एंड डेटा टेबल, ठीक है, मिक्स ग्राफ आएगा, और लास्ट में आएगा केस स्टडीज या फिर केस सेट, जो भी हम बोलते हैं, ठीक है, इसको जो भी आप बोलते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये होते हैं हमारे पास टॉपिक्स जो हमने पढ़ने हैं Quantitativeaptitude में, ठीक है। जब आप तैयारी करना शुरू करोगे तो आपको वैसे ही याद हो जाएंगे ये सारे के सारे टॉपिक, ठीक है। अब देखो लेवल्स की जो मैंने आपको बात करी थी, तो लेवल कैसे होंगे, अब आपको मे भी डाउट हो रहा होगा कि डीआई पता नहीं कैसे करेंगे। अब डीआई में लेवल कैसे होंगे, देखो जैसे मान लो मैंने लाइन चार्ट उठाया, तो लाइन चार्ट की पहली क्लास क्या आएगी, बेसिक्स की, कि लाइन चार्ट का बेसिक बताऊंगा मैं आपको क्या रहेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल लाइन चार्ट की दूसरी क्लास रहेगी जो लेवल टू में आएगा। अब देखो लेवल वन में हो सकता है दो क्लासेस हो जाएं, तो जिसमें बेसिक बेसिक क्वेश्चन ही कराऊंगा मैं आपको और थोड़ा सा लाइन चार्ट को कैसे रीड करते हैं वो बताऊंगा। लेवल टू में क्या होगा, इसमें एक टाइप आती है इनकम एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चन, प्रॉफिट परसेंट वाले, तो लेवल टू में वो रहेंगे। लेवल थ्री इसका क्या रहेगा, लेवल थ्री में आएंगे इसके अर्थमेटिक प्रॉब्लम्स, कि लाइन चार्ट के अंदर मान लो कोई पर्टिकुलर टॉपिक उसने कर दिया है, ऐड कर दिया है, जैसे टाइम एंड वर्क ऐड कर दिया, टाइम एंड डिस्टेंस ऐड कर दिया, बोट एंड स्टीम ऐड कर दिया, परमुटेशन कॉम्बिनेशन ऐड कर दिया, कोई भी टॉपिक ऐड हो सकता है, ठीक है, पार्टनरशिप ऐड कर दिया, तो वो कैसे करना वो हम देखेंगे। सिमिलरली सारे टॉपिक्स को, ठीक है, डीआई के सबको, यहाँ पे डीआई शुरू होती है, ठीक है बच्चे, ये नीचे क्या है, डीआई है सारी की सारी, समझ गए हो ना बात को। तो ये कुछ हमारे पास टॉपिक्स हैं जो हमने करने हैं बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारी आज की स्ट्रेटजी है, यानी कि मेन जो क्रक्स निकलता है स्ट्रेटजी का वो क्या है कि भाई टॉपिक हम सारे करेंगे, ठीक है, ज़्यादा फोकस उन पे करेंगे जो इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको क्लास में बताता रहूँगा, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that जो हम एक टॉपिक करेंगे उसको हम थ्री लेवल्स में डिवाइड करेंगे। पहले पहला लेवल करेंगे जिसमें हम बेसिक और कंसेप्ट सीखेंगे और सिंपल क्वेश्चन करेंगे। जब उस पर हम थोड़ा सा परफेक्ट होना शुरू हो जाएंगे फिर हम लेवल टू पे आएंगे और और मुश्किल क्वेश्चन ट्राई करेंगे। जब उस पर भी हमारे पास हमारी परफेक्शन होनी शुरू हो जाएगी फिर हम लेवल थ्री पे आएंगे और लेवल थ्री में जाके हम करेंगे हाईएस्ट लेवल के क्वेश्चन। इससे क्या होगा, हमारा एक पर्टिकुलर टॉपिक क्या हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। अगर इस तरीके से आप चलते हो तो मेरे ख्याल से बैंकिंग का कोई भी पेपर आ जाए आप इजीली क्रैक कर सकते हो, ठीक है जी। बस थोड़े से सिस्टम सिस्टमेटिकली प्रेपरेशन की ज़रूरत हो, होगी, थोड़ी सी स्ट्रेटजी, थोड़े सा आपका हार्डवर्क लगेगा इसमें और टाइम लगेगा, और पेशेंस सबसे ज़रूरी है, पेशेंस रखना ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये रहेगा हमारा पूरा का पूरा पैटर्न कि जिस तरीके से, इसी तरीके से ही मैं क्या करूँगा, आपको आपको मैथ करवाऊँगा, ठीक है। डीआई हो सकता है कि मैं सेंटर में कहीं ले आऊँ, क्योंकि डीआई को भी करना है, जल्दी करना है, ठीक है, तो डीआई भी हम करेंगे। तो वीडियो के एंड तक हर एक वीडियो को आपने पूरा देखना है, रेगुलर बेसिस पे देखना है, ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके कि किस तरीके से, है ना, एक स्ट्रीमलाइन रहे रहोगे आप तो आप अच्छे तरीके से किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो आज की क्लास मैं इसी के साथ ही ख़त्म करता हूँ। I hope आप सभी को ये सेशन अच्छा लगेगा लगा होगा। Thank you very much.